18-46 वर्ष के व्यक्तियों को कोरोना व्यक्सिन लगाने का कार्य कल से प्रारम हो रहा है आपको बताए कि केंद्र सरकार ने 1 मई से देश में 18 वर्ष से उपर के लोगों को व्यक्सिन लगाने की गोशना की दी किन्तों व्यक्सिन की अनूप लब्धा के कारण कुछ राज्यों में इस पर अमल नहीं कर पाये थे इनमें मद्यप्रदीश भी शामिल था पांच माई एवाम छे माई को सिर्फ बलखट मुख्यले की श्रास के पीजी कॉलेज में टीके लगा जाएंगे इन दो दिनों में मात्र सौ सो व्यक्तियों की जिन्होंने पूरों में अपना रजिस्ट्रेशन करार लिया है पांच और छे तारिक का स्रेडूल लिया हुआ है उन्हें ही टीका लग पाएगा इसके बश्चात आठ माई तथा दस माई को 350-350 लोगों को कोरुना कटी का में 520-520 लोगों को टीके लगाये जाएंगे इस बीच 45 वर्ष से अधिक आयू के व्यक्तियों को पूर्व निर्धारित कारेक्रम का नुसार अनवरत टीके लगाये जाते रहेंगे टीका करन अधिकारी डॉक्टर परेश उपलब ने सभी पात्र व्यक्तियों से टीका लगाने का निविदन किया है ताकि कोरुना की बिमारी से हम स्वयम को बचा सके